Hello friends, welcome to ExamTak. साथियों, <clears throat> आप लोगों के लिए उत्तराखंड से बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। डीएड वर्सेस बीएड केस को लेकर के मैं आप लोगों के सामने उपस्थित हुआ हूँ। उसी को लेकर के उत्तराखंड न्यायालय ने फैसला सुनाया है। क्या फैसला है आपको वो बताने जाऊँगा। तो सबसे पहले तो अगर आप चैनल पर नए हैं, सही और ऑथेंटिक जानकारी चाहते हैं तो बिना किसी देरी के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन जरूर प्रेस कीजिए। तो साथियों, 6 दिसंबर को वहाँ फैसला रिजर्व हुआ था और वो फैसला आज आया है। तो रिट याचिका क्रमांक five seven four two zero two nine दो हज़ार उन्नीस में याचिका लगाई गई थी और ये सभी लोगों के नाम हैं। नीतू पाठक और अन्य याचिकाकर्ता, महेंद्र सिंह अन्य याचिकाकर्ता, तो ये सभी के नाम हैं। मैं आपको नाम वगैरह के साथ आगे बताऊंगा क्या हुआ क्या नहीं हुआ। ये सभी के नाम आते जा रहे हैं। तो <clears throat> फैसले में क्या है मैं आपको वो सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा। ये ये याचिकाकर्ताओं की ओर से विद्वान, हाँ, यहाँ से अपनी का शुरुआत कहानी चलती है। विद्वान वकील को सुनने के बाद न्यायालय ने क्या कहा। अगले निर्णय कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश श्री मनोज तिवारी के अनुसार चूंकि कानून और तथ्य के सामान्य प्रश्न हैं, इसलिए इन रिट याचिकाओं पर विचार किया जा रहा है और सामान्य निर्णय द्वारा लिया जा रहा है। हालांकि संक्षिप्तता के रिट याचिका 2019 के क्रमांक पाँच सौ चौहत्तर पर ही विचार किया जा रहा है। याचिकाकर्ताओं के पास बीएड योग्यता कानून द्वारा स्थापित विभिन्न विश्वविद्यालयों उनके अनुसार सहायक अध्यापक के रूप में नियुक्ति के लिए पात्र हैं। उत्तराखंड राज्य द्वारा संचालित प्राथमिक विद्यालय हालांकि नियुक्ति के लिए उनकी पात्रता मान ली गई है। उत्तराखंड के नियम नौ कॉलम दो द्वारा प्रारंभिक शिक्षक विद्यालय में 2012-18 में संशोधित दो द्वारा संशोधित नियमों के तहत एक शर्त जोड़ी गई कि 50 परसेंट कम अंक प्राप्त किए गए तो नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होंगे। एस सी एस टी उम्मीदवार समुदाय के लिए 45 परसेंट माने जाएंगे, इस प्रकार का मतलब बोला गया। याचिकाकर्ताओं की उक्त शर्त को चुनौती दी आधार पर अधिसूचना का उल्लंघन है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद तेरह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को यह भावना प्रावधानों के विपरीत है। निःशुल्क अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 याचिकाकर्ताओं की ओर से तर्क दिया गया। 2018 में किए गए संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया और उनके विद्वान एकल न्यायाधीश द्वारा दिए गए निर्णय के आधार पर 2011 में रिट याचिका बलदेव सिंह न्यायालय अन्य बनाम उत्तराखंड द्वारा ये चीज़ें की गई। साथियों, नीरज कुमार राय बनाम उत्तर प्रदेश, ये मतलब काफ़ी फैसले पर बात हुई। इसके विचारात योगेश पचौलिया विद्वान वकील, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद उपस्थित होना। विद्वान द्वारा एकल निर्णय बलदेव सिंह न्यायाधीश के रूप न्यायाधीश थे। भाग में निर्धारित समान शर्तों के संबंध में शिक्षक पात्रता परीक्षा न कि सहायक पद पर नियुक्ति के लिए अध्यापक आगे तर्क दिया। फिर देवेश शर्मा के मामले में हाल ही में सुनाया गया फैसला फैसला बनाम भारत संघ 2023 S C C online S C नौ सौ पचासी से माना है। बिस्तर योग्यता धारक नियुक्ति के लिए पात्र नहीं है, यानी कि डायरेक्ट जो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया वही यहाँ पर लागू हुआ है। प्राथमिक विद्यालय सहायक अध्यापक के रूप में अनुच्छेद संख्या 79 से 82 तक निकाले गए हैं। वर्तमान में व्यापक के संदर्भ में इस नीति के रूप में नहीं देख सकते। फैसला बहस के पड़े बिना ही तर्क मान लेना निर्णय शासन स्तर पर बीएड को शामिल करने का निर्णय लिया गया, जो तौर पर प्राथमिक स्तर के लिए योग्यता के नीति निर्णय हमें कहना होगा कि निर्णय सही नहीं है। यानी कि देखिए डायरेक्ट गलत बोल दिया है, प्राथमिक शिक्षक का निर्णय सही नहीं है, इसलिए इसके विपरीत वास्तव में यह जाता है। मौलिक अधिकार के अनुच्छेद 21 के निहित आदेश के विरुद्ध करता है। निःशुल्क अनिवार्य सार्थक प्राथमिक शिक्षक जो बीएड को शामिल करके योग्यता के रूप में प्राथमिक विद्यालय केंद्र सरकार के संविधानों के खिलाफ काम किया गया है। कानून द्वारा केंद्र द्वारा एकमात्र तर्क सरकार बीएड को शामिल करेगी, यह योग्यता के रूप में उच्च योग्यता है। हम पहले ही देख चुके, इन परिस्थितियों में हमारे पास नहीं है। यह कहने में झिझक हो रही है कि नोटिफिकेशन सही हुआ है कि खंडपीठ के निर्णय को निरस्त कर दिया। राजस्थान हाईकोर्ट को बरकरार रखना होगा, यानी कि राजस्थान के फैसले को बरकरार रखा गया है। फाइनली हमारी सुविचारित राय, इसलिए केंद्र सरकार निर्देश 30 मई 2018 से 28 जून 2018 अधिसूचना समाप्त हुई। एनसीटीआरटी के सिद्धांतों का उल्लंघन कर रही है। कार्रवाई इतना ही नहीं, अधिसूचना के विपरीत की जाती है। उद्देश्य और कानून अधिशेष प्रदान करता है। पूरी कवायद प्रति, प्रति प्रक्रियात्मक भी है, त्रुटिपूर्ण। दिनांक 28 जून 2018 नहीं है। नियत समय के बाद लिया गया एनसीटी का स्वतंत्र निर्णय विचार विमर्श लेकिन दिशा पालन करता है। केंद्र सरकार एक दिशा में अप, अपनाने में विफल है, किंतु वस्तुगत वास्तविकताओं पर विचार करें। उपरोक्त निश्चय करें कि हम वही माना जाता है कि राजस्थान राज्य ने मांग न करके स्पष्ट रूप से गलती की है। बीएड से जो आवेदन योग्य उम्मीदवार के लिए कारण के लिए उस समय जब ऐसा कोई विज्ञापन राजस्थान द्वारा जारी किया गया तो बीएड के उम्मीदवारों को पात्र उम्मीदवारों के रूप में शामिल किया गया था। एनसीटी की वैधानिक बाध्यकारी थी। राजस्थान सरकार ने इसे अवैध घोषित नहीं किया या न्यायालय द्वारा असंवैधानिक राजस्थान उच्च न्यायालय निम्न प्रकार से अवलोकन किया गया था। हमारी राय है कि राज्य सरकार अधिसूचना को नजरअंदाज नहीं कर सकती।
इसलिए रीट के लिए आवेदन आमंत्रित करते समय भले ही राज्य की राय थी, ऐसी अधिसूचना असंवैधानिक या किसी कारण से अवैध थी, वहीं किसी सक्षम न्यायालय द्वारा रोक लगाई जानी चाहिए या रद्द कर दी जानी चाहिए। इसे नज़रअंदाज किया जा सके। यह विवाद में नहीं है कि याचिकाकर्ताओं इन रेट में है। याचिकाकर्ताओं के अध्यापक पद पर नियुक्ति की मांग की गई। बीएड के दम पर सरकारी प्राइमरी स्कूल योग्यता उनमें किसी के पास डिप्लोमा नहीं है। प्रारंभिक शिक्षक और शिक्षा में डिप्लोमा जो एक उम्मीदवार को शिक्षक के रूप में नियुक्ति के लिए पात्र बनाता है। प्राथमिक विद्यालय उपरोक्त में छठवां पॉइंट है। उपरोक्त निर्णय में माननीय उच्चतम न्यायालय में माना बीएड केवल योग्यता ही पर्याप्त नहीं है। प्रारंभिक प्राथमिक विद्यालयों के रूप, शिक्षक के रूप में नियुक्ति में माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा लिए गए निर्णय का अवलोकन याचिकाकर्ता नियुक्ति के लिए पात्र नहीं है। देखिए, डायरेक्ट मना कर दिया कि याचिकाकर्ता नियुक्ति के लिए पात्र नहीं है। बुनियादी प्राथमिक प्राथमिक विद्यालय, इसे चुनौती नियम नौ कॉलम दो के तहत प्रावधान प्रकाश डाला गया। उत्तराखंड राजकीय प्राथमिक शिक्षक विद्यालय केवल अकादमिक प्रकृति है, इसे परहेज किया जाता है और रिट याचिकाकर्ताओं के मुद्दे जाने से पहले याचिकाकर्ताओं को तदनुसार रिट याचिकाएँ विफल की हो जाती हैं और खारिज कर दी जाती हैं। अंतरिम आदेश यदि कोई हो तो निरस्त किया जाता है, यानी कि जो बीएड धारियों को अंतरिम आदेश के तहत नियुक्ति मिली थी उनको निरस्त किया जाता है। ये फाइनली इसका ये मोटो हुआ 6 दिसंबर 2023। तो यानी कि उत्तराखंड के इस फैसले से लेकर के बीएड की जो याचिकाएं थी उनको निरस्त किया जाता है, एलिजिबल किया जाता है। इस प्रकार का आदेश जारी हुआ है। बाकी और वीडियो आपको सुबह मिलेगा, सुबह मैं आपको वीडियो और पूर्ण पूर्ण रूप में दिखाऊंगा, पूर्ण रूप में इसकी जानकारी दूंगा। इसके लिए अगर आप चैनल पर नए हैं, सही और ऑथेंटिक जानकारी चाहते हैं तो बिना किसी देरी के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।